एक ऐसी एआई जो आपकी shopping में हेल्प करे, वो भी Flipkart पे। जी आपने सही सुना, Flipkart की एक अपनी न्यू एआई लॉन्च कर दी गई है जिसका नाम है Flippi. और उसकी जो डिजाइन करने का जो मेन मकसद था वो कस्टमर को ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प करना था विथ वेरियस ऑफ टास्क के। It act like as your assistant और एज चैटबॉट, मतलब कि ये आपकी एक असिस्टेंट के तौर पे एज चैटबॉट आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसका मेनली जो वर्किंग है वो होगी सर्चिंग प्रोडक्ट, अबाउट प्रोडक्ट, आपकी जो भी फेवरेट प्रोडक्ट है या फिर जो प्रोडक्ट आप परचेस करना चाहते हो उस प्रोडक्ट से रिलेटेड कोई भी क्यूरीज हो, आपकी जो भी इशू हो Flipkart ऑर्डर वगैरह इन सारी चीज़ों से रिलेटेड, उसे वो सॉल्व करेगा बहुत ही सिंपल और आसान और वो भी बहुत ही जल्दी। लेकिन ये Flippi जब एआई लॉन्च कर ही दी गई है और इसके बारे में आपको मैं बता ही दिया, तो इतनी बताने के बाद मैं पूरी क्यों ना बता दूं, अधूरी ज्ञान क्यों छोड़ूं। तो चलिए जानते हैं पूरी डिटेल में इसी Flippi एआई के बारे में, क्या है, कैसे ये वर्क करती है, किस तरह से इसे डिजाइन की गई है और क्या इसका इंपैक्ट पड़ेगी इस Flipkart के कस्टमर पे। आइए समझते हैं एक एक करके डिटेल में किस तरह से काम करती है। उससे पहले हम बात करते हैं कि किस तरह से इसे डिजाइन किया गया है। जो ये Flippi एआई है वो तीन चीजों के कॉम्बिनेशन से डिजाइन की गई है। फर्स्ट तो हो गई मशीन लर्निंग, दूसरी हो गई नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग जिसे आप एनएलपी के नाम से जानते हैं, और थर्ड हो गई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। इन तीनों को कंबाइन करके एक एआई बनाई गई है जिसका नाम है Flippi एआई। बट इसका जो मेनली ओनली वन काम है वो है कस्टमर को सर्विस देना। अब आइए जानते हैं ये किस तरह काम करती है, किस तरह आपको सर्विस प्रोवाइड करती है। तो देखिए ये जो Flippi एआई है बहुत हाई डाटा हाई कोड से इसे ट्रेंड की गई है, जिसमें जितनी भी Flipkart पे अवेलेबल प्रोडक्ट होते हैं उन सारी सारी प्रोडक्ट के बारे में ऐसी फुल फुल नॉलेज रहती है पहले से ही। जो भी Flipkart पे ऑर्डर अपलोड होते हैं, फोटोज अपलोड होते हैं, उससे पहले कि ये एआई उसके बारे में जान लेती है कि कौन सी प्रोडक्ट क्या है, क्या कैसी है, और उन सारी को एक तरह ये अपने आप माइंड में रिमेंबर रखता है। और जिस भी प्रोडक्ट के बारे में आपको इससे क्यूरीज अराइज होती है वहाँ पे आप जाते हैं और जैसे क्यूरीज अराइज करते हैं आपको ये इंस्टेंट मैसेज के थ्रू एक एज लाइक चैटबॉट आपको रिप्लाई कर देता है, जिससे आपकी भी काम हो जाती है। और इस तरह इसकी वर्किंग प्रोसेस है। बट बट यहाँ अब इसके बात करते हैं इसके बेनिफिट्स के बारे में। क्या बेनिफिट्स हुई Flipkart पे? ऐसे भी तो कस्टमर जाते थे, चूज करते थे और प्रोडक्ट परचेस कर लेते थे, लेकिन इस एआई के लाने से क्या-क्या बेनिफिट आपको देखने को मिलेंगे इसके बारे में बात कर लेते हैं। बेनिफिट्स में सबसे पहले नंबर पे होता है इट इज मोर कन्वीनियंस। इसका मतलब ये हुआ कि ट्वेंटी फोर बाई सेवन, मतलब कि ट्वेंटी फोर आवर आप जब भी इससे किसी भी किसी भी चीज़ से रिलेटेड, किसी भी प्रोडक्ट से रिलेटेड कोई भी सवाल जवाब करनी है आपको ये आसानी से और वो भी बहुत ही जल्दी दे देगा। बट ऐसे कस्टमर्स केयर में होते हैं कि आप टेन पी एम के बाद नहीं कर सकते हैं, ये हर कंपनी की अलग-अलग टाइमिंग होती है, तो उस टाइमिंग से आप दूर होकर के एक एआई से बात करके अपनी प्रॉब्लम को सॉल्यूशन आसानी से ले सकते हैं। And the second one is accuracy. इसमें जो भी नॉलेज होती है इस Flippi एआई के पास वो फुल फुल एक्यूरेट होती है और वो भी रियल टाइम के साथ। जिस तरह से जैसे कि होती है कि कोई भी प्रोडक्ट में मिल लीजिए कि कोई प्रोडक्ट है अभी नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ में मिल रही है, वही सम डेज आफ्टर कुछ ऑफर्स वगैरह आए और उसके बाद उसकी प्रोडक्ट हो गई फाइव हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़। तो इन सारी सारी चीज़ों का इनके पास एक्यूरेट रिपोर्ट होता है, जिससे हो, क्या होती है कि एक कस्टमर को जो भी प्रोडक्ट उनके परचेस करनी हो वो एक बेस्ट प्रोडक्ट इसे रिकमेंड करते हैं और कस्टमर भी बेस्ट प्रोडक्ट बाय कर लेते हैं, वो भी अपने अफोर्डेबल प्राइस में। And the third one benefit is personalisation. मतलब ये हुआ कि ये आपकी सर्च से, आपकी चैटबॉट से, इस सारी चीज़ों से आपको ट्रैक करती है और ये एआई ट्रैक करके आपको वही सारी प्रोडक्ट आपको रिकमेंड करेगी आपके होम पेज पे जिस प्रोडक्ट में आप ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं। जैसे लाइक आप टेक से रिलेटेड प्रोडक्ट को ज़्यादा बाई कर रहे हैं तो आपको टेक से रिलेटेड ही प्रोडक्ट दिखाई जाएगी, मोबाइल एसेसरीज दिखाई जाएगी, कैमरा दिखाई जाएगी, लैपटॉप, पेन ड्राइव वगैरह, इन्हीं सारी चीज़ों को आपको दिखाई जाएगी। बट अगर आप क्लॉथिंग्स में इंटरेस्ट रखते हैं, क्लॉथिंग्स के बारे में सर्च कर रहे हैं, उससे बातें कर रहे हैं, तो आपको वही सारी चीज़ें रिकमेंड करेगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपकी एक पर्सनल असिस्टेंट भी है आप इस shopping एप्लीकेशन पे, जो आपकी हर सवाल, हर प्रॉब्लम की सॉल्यूशन बहुत ही आसानी तरीके से और बहुत ही जल्दी दे सकती है। अब आइए जानते हैं इसकी क्या इंपैक्ट पड़ेगी कस्टमर्स पे। तो सबसे पहले इसकी इंपैक्ट पड़ेगी इनकी, जिसे हम कह सकते हैं to saving time and efforts. मतलब कि ये हुआ कि जब भी हम कोई प्रोडक्ट बाय करने चाहते हैं तो किसी भी प्रोडक्ट, मान लीजिए मुझे एक मोबाइल फ़ोन चाहिए जिसमें फोर जी बी रैम हो और one twenty six G B उसकी स्टोरेज हो। अब इतनी स्टोरेज के लिए आपको तो पता नहीं कि कौन सी मोबाइल फ़ोन में कितनी स्टोरेज है, कितनी रैम है, तो बस आपको Flippi से बातें करनी है और उसके बाद इसे बस ये बता देना है कि मुझे एक ऐसी अफोर्डेबल मोबाइल फ़ोन बताओ जो कि अंडर टेन थाउजेंड हो, उसके अलावा उसमें फोर जी बी रैम हो और one twenty eight G B storage हो। तो ये क्या करेगी, जितने भी मोबाइल फ़ोन्स Flipkart पे अवेलेबल है जिसमें आपकी बताए गए फीचर्स उसमें है, वो सारी चीज़ें आपको उस चैटबॉट में उसकी लिंक दी मिल जाएगी और वहाँ पे आप आसानी से उसे क्लिक करके आप उन मोबाइल फ़ोन को विजिट कर सकते हैं। तो यहाँ तो क्या हुई, सबसे पहले आपकी टाइम बची और उसके बाद एफर्ट्स जो आपको इधर उधर भटकने की काम करनी पड़ती थी उससे भी आपको छुटकारा मिल गया। Another one is resolve problem quickly. जो भी आपकी प्रॉब्लम्स होती हैं जैसे लाइक ऑर्डर वगैरह के बारे में या फिर प्रोडक्ट के बारे में, उसकी रिव्यू, ये सब सीरीज से रिलेटेड कोई भी आपको प्रॉब्लम हो जाती है, कोई भी इशू आती है, तो आप क्या करते हैं, Flipkart कस्टमर केयर से कॉल करते हैं।
तो उसमें क्या होती है, सबसे पहले कस्टमर बात करती है और उसके बाद आपको वेट करनी पड़ती है, दो मिनट रुकिए, एक मिनट रुकिए, इन सारी झंझटों में आप फंस जाते हैं, कहीं ना कहीं आपकी ज़्यादा टाइम लॉस हो जाती है। बट यहाँ पे क्या होगी, जो ये बहुत बहुत ही बहुत ही फास्ट रिप्लाई करती है, बहुत ही क्विक रिप्लाई करती है, जिससे आपकी और ज़्यादा बेटर एक्सपीरियंस भी मिल पाएगी और आसानी से आपकी प्रॉब्लम की सॉल्यूशन मिल जाएगी। And the last one we can see, ये इस फीचर्स को लाकर कस्टमर की जो shopping experience को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दी गई है। इसके कंक्लूजन में हम बात कर लेते हैं तो ये एआई काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है, बट ये हमें ट्रैक भी करती है इन सारी चीज़ों से और इसी की हेल्प से हमें जो प्रोडक्ट रिकमेंड करती है वो काफ़ी अच्छी बात है। लेकिन क्या आपको पसंद है कि कोई भी आपको ट्रैक करे? अगर नहीं पसंद या फिर क्या इस पे राय है, क्या राय है आपका इस एआई से, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। विचार करते हैं आपकी कमेंट के साथ, कुछ नई वीडियो में नई टेक कंटेंट लेकर आते हैं आपके लिए इसी Pratap Techplus चैनल को। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।